दोस्तों, Asia Cup दो हज़ार तेईस के लिए सोमवार को टीम इंडिया के स्क्वाड का ऐलान कर दिया गया है। दोस्तों, आपको जानकर हैरानी हो सकती है कि टीम इंडिया में एक ऐसे खिलाड़ी को शामिल किया गया है जिसने अभी तक वनडे में डेब्यू भी नहीं किया है। दोस्तों, क्या है जानकारी आपको बताएंगे। उससे पहले अगर आप वीडियो में नए हैं वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं उस खिलाड़ी के बारे में, तो वीडियो में बने रहिएगा। दोस्तों, टीम इंडिया के स्क्वाड का ऐलान कर दिया गया है और इस टीम में सत्रह खिलाड़ियों को शामिल किया गया है।
दोस्तों और टीम
टीम इंडिया का ऐलान बी सी सी आई के चीफ सिलेक्टर अजीत अगरकर और कप्तान रोहित शर्मा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए किया। दोस्तों, Asia Cup दो हज़ार तेईस के लिए जब टीम इंडिया का ऐलान किया गया तब हर कोई उसमें tilak verma का नाम देखकर हैरान हो गया। दोस्तों, tilak verma इस वक्त आयरलैंड के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज खेल रहे हैं, लेकिन दोस्तों गौर करने की बात यह है कि tilak verma ने वनडे क्रिकेट में अभी तक अपना डेब्यू नहीं किया है, जबकि उन्हें टी ट्वेंटी में सिर्फ सात मैचों का अनुभव है।
हैं।
ऐसे में उन्हें एशिया कप के लिए ले जाना टीम इंडिया और उनके करियर को नुकसान पहुंचा सकता है। दोस्तों, tilak verma ने हाल ही में वेस्टइंडीज के खिलाफ खेले गए टी ट्वेंटी में अपना डेब्यू किया था, जहां पर उन्होंने सभी को इम्प्रेस किया था। लेकिन इसका मतलब ये नहीं हो सकता कि किसी खिलाड़ी को पांच मैचों के प्रदर्शन के आधार पर स्क्वाड में चुन लिया जाए। दोस्तों, tilak verma ने आयरलैंड के खिलाफ खेली जा रही सीरीज में दो मैचों में सिर्फ एक रन बना पाए हैं। दोस्तों, tilak verma के बारे में आपकी क्या राय कमेंट में जरूर बताएं और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।